हेलो दोस्तों, मैं धीरेन स्वागत करता हूं आपका EXAM STUDY WITH SANGEETA में। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम पढ़ेंगे मध्यकालीन इतिहास में भारत पर होने वाले मुस्लिम आक्रमण के अपने तीसरे पार्ट को। पहले पार्ट में हमने दोस्तों अरब आक्रमण देखा और दूसरे पार्ट में हमने तुर्क आक्रमण को दो भागों में बांटा है, जहां हमने सुबुक्तगीन और महमूद गजनवी को तुर्क आक्रमण में पहले पार्ट में रखा था और आज हम बात करेंगे मोहम्मद गौरी की। दोस्तों इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये, यहाँ से बार बार प्रतियोगिता परीक्षा में प्रश्न पूछे जाते हैं, इसलिए आप इस वीडियो को एंड तक पूरा जरूर देखिएगा। और इस वीडियो को आप एक कहानी की तरह यहाँ पर देखेंगे तो आपको इसको याद करने में किसी भी प्रकार की प्रॉब्लम नहीं होगी, ठीक है। और इस वीडियो में जितने भी इंपॉर्टेंट फैक्ट हैं उन सबको मैं यहाँ पर आपको समझाऊंगा, बताऊंगा और ये वीडियो आप एंड तक जरूर देखिएगा। ये वीडियो यदि आपको अच्छा लगता है, हेल्पफुल लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। और यदि अब तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, जिससे कि आपको मेरे आने वाले नए वीडियो का नोटिफिकेशन टाइम पर मिलता रहे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। मोहम्मद गौरी को पढ़ने से पहले मैं आपको एक बार रिवीजन करवा देता हूं। दोस्तों इससे पहले हमने भारत पर होने वाले मुस्लिम आक्रमण देखे, जिसमें हमने बात की अरब आक्रमण की और तुर्क आक्रमण की। तो अरब आक्रमण में सबसे महत्वपूर्ण नाम था तो वो था मोहम्मद बिन कासिम, ठीक है। तो दोस्तों बिन कासिम के साथ साथ अरब आक्रमण को हमने पढ़ा। इसके बाद तुर्क आक्रमण, जो पहला तुर्क आक्रमण हुआ वो हुआ सबसे पहले सुबुक्तगीन, और उसके बाद जो इम्पोर्टेंट नाम हमने पढ़ा था वो था महमूद गजनबी, ठीक है। और आज जो हम पढ़ने वाले हैं ये भी तुर्क आक्रमण है, ठीक है। ये भी एक तुर्क आक्रमण है। ये तुर्क आक्रमण है मोहम्मद गौरी के द्वारा किया गया आक्रमण, ठीक है। तो ये दूसरा तुर्क आक्रमण है भारत पर होने वाला। तो स्टार्ट करते हैं मोहम्मद गौरी को। देखिए इससे पहले हम पढ़ चुके हैं दोस्तों महमूद गजनी, यानी कि जिसको हम गजनवी भी कहते हैं, ने किस प्रकार भारत पर आक्रमण किए और धन लूटकर वह गजनी वापस चला जाता था, ठीक है। लेकिन गजनी में जब उसके उत्तराधिकारी हुए तो वो उतने मजबूत नहीं हुए जितना कि महमूद गजनी था। परिणाम स्वरूप क्या हुआ, गजनी साम्राज्य धीरे धीरे यहाँ पर टूटने लगता है और इसी क्रम में गजनी के अंतर्गत गजनी के अंतर्गत एक क्षेत्र है जिसका नाम है गौर, और उस गौर प्रदेश में एक नए वंश का उदय होता है, यानी कि एक नया वंश उभर कर आता है जिसको हम जानते हैं संसवानी वंश के नाम से, ठीक है। संसवानी वंश या फिर इसको आप गौर वंश भी कह सकते हैं। तो इसी संसवानी वंश का एक महत्वपूर्ण शासक हुआ जिसका नाम है मोहम्मद गौरी, ठीक है। मोहम्मद गौरी संसवानी वंश का एक महत्वपूर्ण शासक था जिसने भारत पर कई बार आक्रमण किए हैं। आप इसको गौर वंश भी कह सकते हैं, ठीक है। याद रखिएगा मोहम्मद गौरी, मोहम्मद गौरी का पूरा नाम था शिहाबुद्दीन मोहम्मद गौरी या फिर मुइजुद्दीन मोहम्मद बिन साम, ठीक है। एग्जाम में क्वेश्चन यहां से बन सकता है।
गौर गजनवी के अधीन ही एक छोटा सा राज्य था, ये हमने अभी देखा, ठीक है। गौर गजनवी के अधीन ही एक छोटा सा राज्य था। 1173 ईस्वी में, 1173 ईस्वी में मोहम्मद गौरी गौर का शासक बना और यह प्रदेश हेरात और गजनी के मध्य स्थित है, ठीक है, हेरात और गजनी के मध्य स्थित है। साथ ही साथ आक्रमण का इसका उद्देश्य क्या था, तो देखिए मोहम्मद गौरी के आक्रमण का उद्देश्य था मुस्लिम राज की स्थापना करना। एक बार मैप के जरिए हम देख लेते हैं। मैंने यहाँ आपको बोला कि गौर ये जो प्रदेश है ये हेरात और गजनी के मध्य था। तो देखिए यहाँ पर आप देख सकते हैं गौर प्रदेश को, जो कि हेरात और गजनी के मध्य में है, ठीक है, हेरात और गजनी के मध्य में है। और यह है भारत की स्थिति, मूल स्थिति, यानी कि जिस समय की हम पढ़ाई कर रहे हैं, ये है मुल्तान, लाहौर और दिल्ली, ठीक है। वर्तमान में ये सब कहाँ है? पाकिस्तान में है, मुल्तान और लाहौर, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे बढ़ने से पहले एक बार और रिवीजन कर लेते हैं। मोहम्मद गौरी संसवानी वंश का एक महत्वपूर्ण शासक था जिसने कई बार भारत पर आक्रमण किए। मोहम्मद गौरी का पूरा नाम था शिहाबुद्दीन मोहम्मद गौरी या फिर मुइजुद्दीन मोहम्मद बिन साम। गौर गजनवियों के अधीन ही एक, एक छोटा सा राज्य था। ग्यारह सौ तिहत्तर ईस्वी में, इंपॉर्टेंट है ये, एग्जाम में यहाँ से क्वेश्चन बनता है। ग्यारह सौ तिहत्तर ईस्वी में मोहम्मद गौरी गौर का शासक बना और यह प्रदेश हेरात और गजनी के मध्य स्थित है। इसके आक्रमण का उद्देश्य क्या था? मुस्लिम राज्य की स्थापना करना। मोहम्मद गौरी ने भारत पर आक्रमण क्यों किया, तो एक बार और देख लेते हैं। देखिए, गौरी मुस्लिम साम्राज्य का विस्तार भारतीय सीमा तक करना चाहता था, साथ ही वह गजनवी प्रदेश पर भी अपना नियंत्रण स्थापित करना चाहता था। इसी उद्देश्य से उसने भारत पर आक्रमण किए। इस क्रम में उसने सबसे पहला आक्रमण मुल्तान पर किया, जो वर्तमान में पाकिस्तान में आता है, लेकिन पहले ये भारत का हिस्सा हुआ करता था। ठीक है दोस्तों, इस बात को याद रखिएगा। तो देखते हैं इसका पहला आक्रमण। देखिए, इसका पहला आक्रमण एग्जाम में पूछा जाता है, जो ग्यारह सौ पचहत्तर ईस्वी में हुआ था मुल्तान पर। ठीक है, मोहम्मद गौरी ने भारत पर पहला आक्रमण ग्यारह सौ पचहत्तर ईस्वी में मुल्तान पर किया और यहाँ क्या हुआ, यहाँ इसको जीत मिली और ये इसकी भारत में पहली विजय थी। ठीक है, भारत में इसकी पहली विजय थी। एक बार और देख लेते हैं, प्रथम आक्रमण मोहम्मद गौरी का ग्यारह सौ पचहत्तर ईस्वी में मुल्तान के विरुद्ध, यानी कि मुल्तान प्रदेश पर, और मोहम्मद गौरी ने यहाँ पर क्या हुआ, इसको यहाँ पर इसको जीत मिली, यानी कि विजय, और यह इसकी पहली विजय थी। अब देखिए दोस्तों, इस सफलता के बाद वह भारत के महत्वपूर्ण क्षेत्रों पर आक्रमण करने की योजना बनाने लगता है। ठीक है, उसका मूल ध्यान कहाँ था? उसका मूल ध्यान जो था वो था कन्नौज क्षेत्र में, जो कि मध्य भारत में स्थित है। ठीक है, ये रहा आपका कन्नौज क्षेत्र, है ना, ये मध्य भारत में है। लेकिन इसके आगे के आक्रमण से पहले हम भारत की वर्तमान सॉरी मूल स्थिति को देख लेते हैं एक बार। इसकी मूल स्थिति यदि आपको अच्छे से पता चल जाए तो आपको याद करने में किसी भी प्रकार की दिक्कत नहीं होगी। ठीक है, देखिए मैंने आपसे क्या कहा, प्रथम आक्रमण के बाद इसमें एक अलग ऊर्जा आ गई कि मैं जब मैं मुल्तान को जीत सकता हूं तो मैं दिल्ली, अजमेर, कन्नौज और सभी चालुक्यों को भी यहाँ पर हरा सकता हूँ, यानी कि इन प्रदेशों को जीत सकता हूँ। तो ये योजना बनाने लगा। तो योजना बनाने से पहले हम देख लेते हैं कि भारत में किस किस का शासन यहाँ पर था। तो देखिए, सबसे पहले बात करेंगे दोस्तों कन्नौज की, ठीक है। इस कन्नौज को जीतने के लिए भारतीय सीमा में आने का प्रयास करता है। उससे पहले उसे उस समय की स्थिति हम देख लेते हैं जरा। देखिए, ये ये है आपके मध्य भारत में कन्नौज, ठीक है। यहाँ आना है तो कहाँ से आएगा दोस्तों, या तो ये दिल्ली होता हुआ आएगा, दिल्ली अजमेर, या फिर यहाँ से, ठीक है। तो योजना बनाने से पहले उसने देखा कि कौन सा रास्ता उसको आसान पड़ता है। तो इसने कौन सा रास्ता चुना, इसने चुना दोस्तों गुजरात वाला रास्ता, ठीक है। इस गुजरात वाले क्षेत्र में चालुक्य वंश का शासन था, जहां का राजा था भीम सेकंड, जिसको मूलराज सेकंड भी कहते हैं, जो कि अल्पवयस्क था और इनकी मां थी जिनका नाम है नायिका देवी, जो एक विधवा थी, वो इनके शासन में इनका योगदान कर रही थी। कहां पर? गुजरात वाले क्षेत्र में, जिसको चालुक्य वंश के नाम से जाना जाता है, ठीक है। इसका राजा, यहाँ का राजा कौन था? भीम सेकंड। अब बात करेंगे कन्नौज की। देखिए, कन्नौज के क्षेत्र में गहड़वाल वंश का शासन था, जहां ये एक राजपूत वंश था और इसके शासक थे जयचंद, ठीक है। जयचंद की ही पुत्री थी संयोगिता, जिनको, जिनकी शादी किससे हुई थी? चौहान वंश के पृथ्वीराज चौहान से, ठीक है। देखिए, ये आपको क्लियर हो गया। अब आप बात करेंगे हम अजमेर और दिल्ली में। यहाँ बच्चों को बहुत ही ज्यादा दिक्कत होती है कि अजमेर में और दिल्ली में दोनों जगह चौहान वंश कैसे है। तो देखिए ध्यान से, अजमेर के क्षेत्र में चौहान वंश का शासन था, जिसके शासक थे पृथ्वीराज, पृथ्वीराज थर्ड, ठीक है, पृथ्वीराज तृतीय, जिन्हें हम पृथ्वीराज चौहान के नाम से जानते हैं, ठीक है। और ये राजपूत शासक थे और राजपूत शासकों में भी महान शासक थे, ठीक। कहाँ पर थे ये? अजमेर में। अब देखिए यहाँ की कहानी समझ लीजिए, दिल्ली से इनका संबंध कैसे है। दिल्ली में भी चौहान वंश था, क्योंकि अजमेर क्षेत्र में जो चौहान वंश के राजा थे, यानी कि पृथ्वीराज चौहान के पिता, पृथ्वीराज चौहान के पिता, उनकी शादी दिल्ली में हुई थी, ठीक है। और दिल्ली में जो तोमर वंश थे ना, उन्होंने ही दिल्ली की स्थापना की थी। इस तरह दिल्ली व अजमेर के बीच वैवाहिक संबंध हो गए थे। और पृथ्वीराज चौहान के जो नाना हैं, जो दिल्ली में है इस समय, ठीक है, जब जबकि हम पढ़ाई कर रहे हैं, पृथ्वीराज पृथ्वीराज चौहान के जो नाना हैं उनका कोई पुत्र नहीं था, इसीलिए उन्होंने पृथ्वीराज चौहान को, यानी कि पृथ्वीराज थर्ड को अपना उत्तराधिकारी घोषित कर दिया था। इसी प्रकार दिल्ली और अजमेर दोनों पर ही किसका शासन हो गया? चौहान वंश का, ठीक है, चौहान वंश का। अब देखिए, कन्नौज पर आना चाहता है कौन? मोहम्मद गौरी। और कन्नौज पर आने से पहले वो कहाँ आया? चालुक्यों पर, ठीक है, यहाँ गुजरात वाले क्षेत्र में। कब आया दोस्तों? 1178 में। तो इसको एक बार देख लेते हैं हम अच्छे से।
देखिए, इसका दूसरा आक्रमण ग्यारह सौ अठहत्तर ईस्वी में हुआ गुजरात पर। कन्नौज पर आक्रमण से पहले उसने आक्रमण कहाँ किया दोस्तों? गुजरात वाले क्षेत्र में, जहां पर चालुक्यों का चालुक्यों से इसकी भिड़ंत होती है, ठीक है। और गौरी यहाँ हार जाता है। गौरी क्या होता है? गौरी की यहाँ हार हुई और वह भारत में यह इसकी पहली हार थी। याद रखिएगा, भारत में ये मोहम्मद गौरी की पहली हार थी। ग्यारह सौ अठहत्तर में द्वितीय आक्रमण के समय गुजरात का राजा कौन था? भीम सेकंड, जिसको मूलराज सेकंड भी कहते हैं, जिसने गौरी को आबू यानी कि माउंट आबू पर्वत की तलहटी में हराया। इस युद्ध का संचालन नायिका देवी ने किया था, जो मूलराज सेकंड की मां थी, ठीक है, मूलराज सेकंड की मां थी। यहां इसको हार मिली और ये यहां से वापस चला गया और अपनी सेना को दोबारा से संगठित करने लगा। देखिए, इसके बाद मोहम्मद गौरी आता है दोबारा, ठीक है। अब यहाँ इसकी भिड़ंत किससे होगी? पृथ्वीराज चौहान से। तो तराइन का प्रथम युद्ध एग्जाम में कई बार आता है ये, इसकी डेट याद रखिएगा, सन अधिकतर पूछता है। ग्यारह सौ इक्यानवे ईस्वी में तराइन का प्रथम युद्ध हुआ। ये युद्ध मोहम्मद गौरी और पृथ्वीराज चौहान के मध्य हुआ, जिन्हें हम पृथ्वीराज थर्ड यानी कि पृथ्वीराज तृतीय के नाम से भी जानते हैं, ठीक है। इसमें पृथ्वीराज की विजय हुई और मोहम्मद गौरी यहाँ से चुपचाप वापस लौट गया और अपनी सेना को अच्छे से दोबारा से संगठित करने लगा। अब पृथ्वीराज ने सोचा कि इसे तो मेरे सेनापति ने ही हरा दिया, लेकिन वो दोबारा से तैयारी कर कर आने की सोच रहा था कहाँ पर? तराइन के दूसरा युद्ध करने के लिए। लेकिन पृथ्वीराज चौहान यहाँ तैयारी नहीं कर रहे थे, लेकिन मोहम्मद गौरी वहां से पूरी तैयारी से अपनी कूटनीति से यहाँ पर आता है और वो मुहम्मद गौरी मोहम्मद गौरी पृथ्वीराज चौहान को तराइन के दूसरे युद्ध में हरा देता है, जो कि ग्यारह सौ बानवे ईस्वी में हुआ था, ठीक है। आप देखिए, पृथ्वीराज चौहान की मृत्यु को लेकर अभी तक इतिहासकारों में बहुत ही ज़्यादा मतभेद हैं। आपने कई कब कई कहानियां सुनी होंगी कि पृथ्वीराज चौहान को ये बंदी बनाकर ले गया, अंधे इनकी आंखें फोड़ दी गई, ठीक है। ये सब कहानियां दोस्तों एग्जाम में नहीं पूछी जाती, आपको बस ये याद रखना है कि तराइन के सेकंड युद्ध के बाद इनको बंदी बनाकर ले गया था, ठीक है। कहानियां एग्जाम में नहीं आती हैं, ठीक है। और यहाँ पर पृथ्वीराज चौहान क्या हुआ? हार गया, ठीक है। ये यहाँ पर हार गए ग्यारह सौ बानवे ईस्वी में तराइन के सेकंड युद्ध में। और याद रखना, इस युद्ध के बाद में ही भारत में मुस्लिम सत्ता की स्थापना हुई है, ठीक है। भारत में मुस्लिम सत्ता की स्थापना हुई है। मोहम्मद गौरी को भारत में मुस्लिम सत्ता का संस्थापक माना जाता है, ठीक है। मोहम्मद गौरी को भारत में मुस्लिम सत्ता का संस्थापक माना जाता था। तो एक बार और रिवीजन कर लेते हैं। तराइन का पहला युद्ध ग्यारह सौ इक्यानवे ईस्वी में, ठीक है, मोहम्मद गौरी और चौहान के बीच, जिनको हम पृथ्वीराज चौहान के नाम से जानते हैं, पृथ्वीराज थर्ड ही है ये, ठीक है। चौहान की इसमें विजय हुई। तराइन का सेकंड युद्ध ग्यारह सौ बानवे ईस्वी में मोहम्मद गौरी और पृथ्वीराज चौहान के बीच, जिसमें मोहम्मद गौरी जीतता है और पृथ्वीराज चौहान हार जाते हैं, ठीक है। और इस युद्ध के बाद ही भारत में मुस्लिम सत्ता की स्थापना हुई और मोहम्मद गौरी को ही भारत में मुस्लिम सत्ता का संस्थापक माना जाता है।
देखिए, इसके बाद युद्ध होता है चंदावर का युद्ध, ठीक है। ये होता है मोहम्मद गौरी और कन्नौज के शासक जयचंद। ये जयचंद कौन है? तो ये पृथ्वीराज चौहान ने इनकी पुत्री को, कहते हैं इनकी पुत्री से विवाह किया था संयोगता से, प्रेम विवाह, उनको ये भगा कर ले गए थे। तो इनकी यहाँ पर पहले से ही बनती नहीं थी, किस किस की? जयचंद की और पृथ्वीराज चौहान की। और पृथ्वीराज चौहान के हार का कारण यही था, जब तराइन का सेकंड युद्ध हुआ तब इनका किसी ने साथ नहीं दिया, ठीक है। राजपूत राजा यहाँ पर आपस में लड़ रहे हैं, छोटे छोटे जो राज्य हैं, और जयचंद ने भी इनका साथ नहीं दिया, किसका? पृथ्वीराज चौहान का। इसी कारण वो वहां पर हारे। अब यहाँ पर देखिए, जब पृथ्वीराज चौहान है ही नहीं, अब जयचंद पड़ जाते हैं यहाँ पर अकेले, ठीक है। तो जयचंद को भी हरा देता है कौन? मोहम्मद गौरी जयचंद को भी हरा देता है। तो चंदावर का युद्ध इंपॉर्टेंट है, ग्यारह सौ चौरानवे ईस्वी में हुआ, मोहम्मद गौरी और कन्नौज के शासक जयचंद के बीच, जिसमें जयचंद की हार हो जाती है, ठीक है। कन्नौज में ये हार गए, ठीक है। कन्नौज विजय में, सॉरी चंदावर की विजय में कन्नौज के शासक जयचंद हार जाते हैं, ठीक है। गौरी भारत में जीत मिलने के बाद अपने सेनापतियों को भारत में छोड़कर वापस चला जाता था, ठीक है। इसी क्रम में उसने गजनी के एक क्षेत्र में उसका सामना हुआ था दोस्तों, याद रखिएगा, ठीक है। गजनी के क्षेत्र में उसका सामना हुआ था और वह हार जाता है और पुनः भारत आता है दोबारा से, ठीक है, पुनः भारत आता है दोबारा से। तो देखिए, कन्नौज की जो ये विजय है, इस विजय के बाद गौरी ने एक सिक्का चलवाया जिस पर एक तरफ देवी लक्ष्मी की आकृति और दूसरी तरफ अरबी में कलमा लिखा हुआ था। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछ लेता है किस मुस्लिम शासक ने ऐसा सिक्का चलाया जिसमें कि एक तरफ लक्ष्मी देवी और लक्ष्मी देवी की आकृति और दूसरी साइड में अरबी में कलवा लिखा, कलमा लिखा हुआ है। तो ये मोहम्मद गौरी ने ही करवाया था, ठीक है। अब देखिए, गौरी अंतिम बार भारत बारह सौ पाँच ईस्वी में आया था। बारह सौ पाँच ईस्वी में उसका सामना खोकर जनजाति से हुआ, ठीक है, और उसने इस जनजाति को हरा दिया बारह सौ पाँच में। बारह सौ छह में लौटते समय उसकी हत्या कर दी गई पंद्रह मार्च बारह सौ छह ईस्वी को, ठीक है। ये गौरी अंतिम बार भारत में बारह सौ पाँच ईस्वी में आया था और बारह सौ पाँच ईस्वी में उसका सामना होता है खोकर जनजाति से, ठीक है, और उसने इस जनजाति को हरा दिया, लेकिन वो भी ताक में बैठा हुआ था। कौन? खोकर जनजाति वाले, कि अब ये वापस तो लौटेगा यहाँ से। तो बारह सौ छह ईस्वी में वापस लौटने के क्रम में ही उसकी हत्या कर दी गई। कब? पंद्रह मार्च बारह सौ छह ईस्वी को। देखिए, मोहम्मद गौरी अपनी मृत्यु से पहले ही, ठीक है, अपने विजित प्रदेशों को, अपने यानी कि अपने द्वारा जीते गए प्रदेशों को अपने दासों में बांटकर गया था, जिनमें इंपॉर्टेंट नाम है कुतुबुद्दीन ऐबक का, जो कि लाहौर दिल्ली का, लाहौर दिल्ली का पर इसने शासन किया। इसके बाद ताजुद्दीन यालदोज, ये गजनी में था, बख्तियार खिलजी बंगाल में, और नसरुद्दीन कुबाचा उच्च मुल्तान में, ठीक है। अब देखिए, मृत्यु से पहले मोहम्मद गौरी भारत के विजित प्रदेशों को अपने दास अथवा सेनापतियों में सौंप के गया था, जिसमें सबसे इंपॉर्टेंट नाम है कुतुबुद्दीन ऐबक का। इस प्रकार ऐबक भारत के विजित प्रदेशों का मालिक बन जाता है।
इसके द्वारा यानी कि इनके दासों के द्वारा किए गए इनके इंपॉर्टेंट वर्क यानी कि काम देख लेते हैं। देखिए, कुतुबुद्दीन ऐबक ने 1206 ईस्वी में दास वंश अथवा गुलाम वंश की स्थापना की, जिसे हम आगे पढ़ेंगे मध्यकालीन इतिहास में आने वाले समय में, और लाहौर से शासन किया। कुतुबुद्दीन सीमा प्रांत क्षेत्र में अपने शासन को मजबूत करने में लगा रहा। ठीक है, ऐबक ने ही दिल्ली को इस्लामी साम्राज्य का केंद्र बनाया था, याद रखिएगा। कुतुबुद्दीन ऐबक ने ही दिल्ली को इस्लामी साम्राज्य का केंद्र बनाया था। दूसरा जो इंपॉर्टेंट सेनापति है वो है बख्तियार खिलजी, जिसने 1200 से 1206 ईस्वी तक बंगाल और बिहार पर आक्रमण किए और उन्हें जीता। साथ ही साथ यहाँ से मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो कि बार बार एग्जाम में रिपीट होता है, इसने यानी कि बख्तियार खिलजी ने नालंदा विश्वविद्यालय और विक्रमशिला विश्वविद्यालय को भी नष्ट कर दिया था। बिहार और बंगाल को पहली बार जीतने का श्रेय बख्तियार खिलजी को ही जाता है। कई बार ऐसा क्वेश्चन प्रैक्टिस सेट में मैंने देखा है कि बिहार और बंगाल को जीतने वाला प्रथम मुस्लिम कौन था, तो भैया कौन है ये? बख्तियार खिलजी ही है। ठीक है, यहाँ से छोटे छोटे क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं, याद रखिएगा। खिलजी ने ही बिहार बंगाल का पश्चिमी क्षेत्र में जो सैन सैन्य शासक था जिसका नाम था लक्ष्मण सेन से जीता था इसने। ठीक है, खिलजी ने बिहार बंगाल को किससे जीता था? सेन शासक लक्ष्मण सेन से, क्योंकि लक्ष्मण सेन तो अपना राजपाट छोड़कर भाग गया था इसको देखकर। ठीक है, इसी दौरान नालंदा इसी दौरान नालंदा बिहार, जो कि नालंदा विश्वविद्यालय बिहार में है, और विक्रमशिला विश्वविद्यालय जो कि बंगाल में है, इनको भी नष्ट किसने किया था दोस्तों? बख्तियार खिलजी ने। तो ये इसके दासों के द्वारा कुछ इंपॉर्टेंट काम है। आने वाली सीरीज में हम देखेंगे दोस्तों कुतुबुद्दीन ऐबक को, जिसने दासवंश अथवा गुलाम वंश की स्थापना की, यानी कि हम अब दिल्ली सल्तनत को आने वाले समय में पढ़ने वाले हैं। आज का वीडियो दोस्तों यहीं एंड होता है। जल्द मिलते हैं इसी प्रकार के इंपॉर्टेंट वीडियो के साथ।